है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पाँव उखड़। मानव जब ज़ोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वह पाता है। दोस्तों, ये जो पंक्तियाँ मैं आपको सुना रहा हूँ, ये पंक्तियाँ रामधारी सिंह दिनकर की रश्मि रथी से ली गई हैं। और ये सारी पंक्तियाँ हमसे यही कहती हैं कि इस संसार में जीत उसी की होती है जो साहस के साथ सत्य के लिए लड़ता है। नमस्कार दोस्तों, Study with Gyan Prakash के मॉर्निंग न्यूज़ सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। देखिए 2013 में प्रदेश के परिषदीय जूनियर विद्यालयों में कक्षा छः से आठ तक के लिए कुल इकतालीस हजार तीन सौ सात पद घोषित हुए थे अनुदेशक के। अनुदेशकों का चयन तीन श्रेणियों में किया गया था, शारीरिक शिक्षा अनुदेशक, कला शिक्षा अनुदेशक और कंप्यूटर शिक्षा अनुदेशक के रूप में। और तीनों के अंतर्गत कुल तेरह हजार सात सौ उनहत्तर पद प्रति श्रेणी पर चयन होता होना था। इन अनुदेशकों के लिए प्रारंभ में सात हजार रुपये मासिक मानदेय तय हुआ था। वर्ष 2016-17 में इसमें चौदह सौ सत्तर रुपये की वृद्धि कर दी गई और फिर इनका जो मानदेय था वो बढ़कर आठ हजार चार सौ सत्तर रुपये प्रति माह कर दिया गया। 2017-18 में एक बड़ा चेंज आया। राज्य सरकार ने अनुदेशकों का मानदेय सत्रह हजार रुपये करने का प्रस्ताव केंद्रीय मानव संसाधन मंत्रालय को भेज दिया, इसे प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की बैठक में मंजूरी दे दी गई। लेकिन केंद्र की मंजूरी के बाद राज्य कार्यकारी समिति की बैठक में इसमें संशोधन करते हुए सत्रह हजार के स्थान पर नौ हजार आठ सौ रुपये मासिक कर दिया गया। सरकार के फैसले को दो अलग-अलग याचिकाओं के जरिए हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में चुनौती दी गई, जिस पर न्यायमूर्ति राजेश सिंह चौहान की एकल पीठ ने बुधवार को फैसला सुनाया है। और दोस्तों, इस फैसले में यह कहा गया कि अनुदेशकों का मानदेय कम करना गैरकानूनी है और ये भी कहा कि राज्य की कार्यकारी समिति को मानदेय घटाने का कोई अधिकार नहीं है। प्रदेश के परिषदीय जूनियर जो विद्यालय हैं उसमें कार्यरत तीस हजार से ऊपर अनुदेशकों का मानदेय सत्रह हजार रुपये बरकरार रखते हुए हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने कहा कि राज्य की कार्यकारी समिति को मानदेय घटाने का कोई अधिकार नहीं है। अनुराग व अन्य तथा अमित वर्मा व अन्य की दो अलग याचिकाओं पर अपने फैसले में अदालत ने कहा कि कानून की निगाह में सरकार का यह फैसला गैरकानूनी है और उसे वैधानिक प्रावधान के ऊपर अपना फैसला सुनाने का अधिकार नहीं है।
अदालत ने यह भी कहा कि ऐसे में सरकार के आदेश खारिज किए जाते हैं और दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद अदालत ने ये कहा कि याचियों को 9,800 मासिक मानदेय का भुगतान नहीं किया गया, बल्कि उन्हें आठ हज़ार चार सौ सत्तर रुपये मासिक दिया जा रहा है। सरकार की इस कार्रवाई को अदालत याचियों को प्रताड़ित करने वाला मानती है और बढ़ाए गए मानदेय के मुताबिक उन्हें मिलने वाले एरियर को नौ फीसदी ब्याज के साथ भुगतान करने का आदेश देती है। प्रदेश पूर्व माध्यमिक अनुदेशक कल्याण समिति के अध्यक्ष राकेश पटेल ने कहा कि राज्य सरकार ने 2 जनवरी 2018 को मानदेय घटाकर नौ हज़ार आठ सौ रुपये कर दिया, पर इसके बाद भी केवल आठ हज़ार चार सौ सत्तर रुपये प्रति माह का भुगतान ही किया जा रहा है। तो दोस्तों, ये एक बड़ी खबर है उनके लिए जो लोग अनुदेशकों के पद पर कार्यरत हैं। अब उनका जो मानदेय होगा वो सत्रह हज़ार रुपये ही रहेगा और उनको जो है ये सारी राशि जल्द ही प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो कट ऑफ का प्रकरण था, फिलहाल जून माह में ये पूरी प्रक्रिया ठप रही थी। हालाँकि कोर्ट ने कहा था कि अगर सरकार और आयोग चाहे तो वो उत्तरमाला जारी कर सकते हैं, लेकिन उत्तरमाला जारी इसलिए नहीं हुई क्योंकि कोई भी नया विवाद इस बीच खड़ा न हो जाए। और जुलाई के दूसरे सप्ताह में इस कटाव प्रकरण पर आगे की सुनवाई आगे बढ़नी है। और दोस्तों, यहाँ पर जो अगली डेट लगी है वो 8 जुलाई लगाई गई है। तो अब जो 8 जुलाई की का जो काज लिस्ट है वो जारी हो चुका है। 8 जुलाई को कोर्ट नंबर एक में इसकी सुनवाई होनी है और क्रम संख्या 17 पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काज लिस्ट जारी हो गई है और ये सत्रहवां नंबर है जहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि हमारा केस लगा हुआ है। तो अब ये देखना है कि 8 जुलाई को क्या होता है। अब सारी नज़रें जो होंगी वो इसी प्रकरण पर टिकी रहेंगी। और दोस्तों, एक अच्छी खबर उनके लिए है जो लोग उत्तर प्रदेश में गवर्नमेंट जॉब के लिए काफ़ी लंबे समय से परेशान हैं, वैकेंसीज नहीं आ रही हैं या फिर एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो रहा है, एग्ज़ाम होने में बहुत डिले हो रहा है, ये सारी चीज़ें, ये सारी ये सारी समस्याएं हो सकता है कि आने वाले समय में हल हो जाएं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक बड़ी खबर है कि यूपी में सरकारी नौकरी के इंतजार में बैठे युवाओं को इसके लिए भरपूर मौका मिलने जा रहा है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने भर्ती प्रक्रिया शुरू करने से रिजल्ट निकालने तक का कैलेंडर तैयार कर लिया है और इसके मुताबिक हर साल पंद्रह हजार पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकाले जाने की तैयारी है। बड़ी अच्छी बात यहाँ पर यह है कि अब हर माह दो विज्ञापन यहाँ पर जारी किए जाएंगे और दो परीक्षाएं भी कराई जाएंगी। परीक्षाएं ऑनलाइन होंगी तो इसको जांचने में भी वक्त नहीं लगेगा, यानी कि रिजल्ट भी ताबड़तोड़ आएगा और परीक्षाएं भी तेज़ी से हो सकेंगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश में सरकारी नौकरियों में पारदर्शी व्यवस्था लागू करने और समय पर भर्ती प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास समूह ग तक के पदों पर भर्ती का अधिकार है। आयोग का कोई अपना भर्ती कैलेंडर नहीं था और आयोग के अध्यक्ष अरुण सिन्हा ने पिछले दिनों सभी सदस्यों का साथ एक बैठक किया और भर्ती के कैलेंडर पर विचार करने का विचार विमर्श किया है। इसमें तय ये किया गया कि आयोग हर माह भर्ती के लिए न्यूनतम दो विज्ञापन जारी करेगा और उसके बाद ये सारी प्रक्रिया जो होगी वो आगे बढ़ेगी। दोस्तों, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास विभिन्न विभागों के करीब 500 से अधिक भर्ती के प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं और इन प्रस्तावों को पदवार मिलान किया जा रहा है। एक समान पदों का विज्ञापन एक साथ जारी किया जाएगा। यूपी बोर्ड ने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के लिए 2020 का जो परीक्षा कार्यक्रम है उसे जारी तो कर दिया है, लेकिन प्रदेश के राजकीय और अशासकीय सहायता प्राप्त कॉलेजों में प्रधानाचार्य व शिक्षकों के करीब पच्चीस हज़ार पद जो रिक्त पड़े हैं कॉलेजों में, शिक्षकों की बड़े पैमाने पर कमी से छात्र और अभिभावक जो है काफ़ी परेशान हैं। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर देखिए बड़ी अच्छी खबर ये निकल के आ रही है कि माध्यमिक शिक्षा विभाग से संचालित यूपी बोर्ड ने एक साथ दो मोर्चे पर फतह हासिल की है। पहले कक्षा नौ से लेकर बारह तक की पाठ्य पुस्तकों के लिए समय पर टेंडर और अप्रैल में ही किताबों की उपलब्धता सुनिश्चित कराई है। इसके बाद बोर्ड परीक्षा कार्यक्रम में जुट गया है और सात माह पहले रिकॉर्ड समय में परीक्षा कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। इसके उलट माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड उत्तर प्रदेश इस समय ऑनलाइन अधियाचन यानी कि रिक्त पदों की सूचनाएँ जिलों से ले रहा है। प्रक्रिया जुलाई भर चलेगी, उसके बाद विज्ञापन, फिर लिखित परीक्षा और इंटरव्यू, यानी कि वक्त लगेगा, लेकिन टीजीटी पीजीटी 2019 का जो विज्ञापन होगा बहुत जल्द जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों, इसका विज्ञापन कब जारी होगा तो ये पंद्रह अगस्त के बाद और सितंबर माह में कभी भी जारी हो सकता है। परीक्षा जो होगी वो दिसंबर से लेकर जनवरी में होगी और बाकी की जो प्रक्रिया होगी वो क्रमशः मार्च तक कंप्लीट कर ली जाएगी। चयन बोर्ड 2016 के प्रवक्ता के एक हज़ार तीन सौ चौवालीस पद और प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक की सात हज़ार नौ सौ पचास पदों के लिए लिखित परीक्षा क्रमशः फरवरी और मार्च में करा चुका है। ओएमआर सीट पर हुई परीक्षा का परिणाम वह घोषित करने में टाल मटोल कर रहा है। सूत्रों की माने तो उत्तर कुंजी पर इतनी आपत्तियाँ मिली हैं कि अभी उनका ही निस्तारण किया जा रहा है। तो मतलब अभी इसका जो परिणाम होगा उसके जारी होने में थोड़ा वक्त आपको लग सकता है। रिजल्ट कब आएगा यह निश्चय नहीं है, लेकिन इतना स्पष्ट है कि अशासकीय कॉलेजों में 2016 से ही 9000 से अधिक पद रिक्त हैं और इन दिनों उनकी संख्या लगभग दो गुनी पहुँच रही है। दोस्तों, इसी के साथ आपको पता होगा कि एलटी ग्रेड में भी अभी परिणाम पूरे जारी नहीं हो सके हैं। जो परिणाम जारी भी हुए हैं तो उनका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो सका है। तो दस हज़ार लगभग पद ऐसे हैं जो कि परीक्षा हो चुकी है, लेकिन इसका परिणाम कब जारी होगा इसके बारे में अभ्यर्थियों को इंतजार है। दोस्तों, डीएलएड जब से बीएड के बारे में आपने सुना होगा कि बीएड करने के बाद one to five, six to eight, फिर उसके बाद नाइन, टेन, एलेवन, ट्वेल्व और यहाँ तक कि उच्च शिक्षा में भी बीएड को महत्व दिया जा रहा है और बीएड के लिए बहुत सारे रास्ते खुल गए हैं। साथ इसी का परिणाम यहाँ पर यह है कि डीएलएड में प्रवेश के लिए अब तक मात्र 90 आवेदन हुए हैं। एक सप्ताह का वक्त बीत चुका है। हालांकि रजिस्ट्रेशन तो काफ़ी हुआ है, लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, लेकिन कंप्लीट अभी तक मात्र 90 फॉर्म हुए हैं। 11 जुलाई तक आवेदन डीएलएड में लिया जाना है। इतनी कम संख्या में तो मतलब ये नगण्य है। इसका मतलब ये कि अगर ऐसी ही स्थिति रही और सही जो संख्या में आवेदन नहीं हुए तो निश्चित रूप से इस वर्ष का जो सत्र होगा वो शून्य भी जा सकता है। मतलब अगर इतने कम आवेदन होंगे तो यही होना है। असिस्टेंट प्रोफेसर के 17 विषयों के परिणाम जारी कर दिए गए हैं। ओएमआर में विवरण अधूरा भरने पर 78 अभ्यर्थियों की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन नहीं हो सका है। और दोस्तों, यहाँ पर जो अलग अलग विषय हैं इनकी पूरी जानकारी आपको जो है UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है, आप देख सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप हमारे फेसबुक पेज पर भी आ सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय परीक्षा का परिणाम 8 को घोषित होगा। केंद्रीय विद्यालय संगठन की हाल ही में विभिन्न पदों के लिए हुई परीक्षाओं के परिणाम 8 जुलाई को घोषित किए जाएंगे। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने केंद्रीय विद्यालय संगठन के आठवें उपायुक्त सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए यह घोषणा की है। तीन दिवसीय सम्मेलन में केंद्रीय विद्यालय संगठन के 25 संभागों के उपायुक्त और 5 आंचलिक शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों के निदेशक भाग ले रहे हैं। इस अवसर पर मानव संसाधन विकास मंत्रालय के संयुक्त सचिव श्री रामचंद्र मीणा विशिष्ट अतिथि के तौर पर उपस्थित रहे। तो इसका जो परिणाम होगा वो 8 जुलाई को जारी होने जा रहा है। तो दोस्तों, ये बड़ी खबरें हैं आज के रोजगार और शिक्षा जगत की, जो कि अखबारों में छाई हुई थी। और ये वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।